नमस्कार, my name is Rahul and I welcome you on New Direction Classes 2.0। So basically आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं CAA यानी कि current affairs एनालिसिस, और इसमें बेसिकली इसका सारा संबंध करंट के जो इवेंट्स हैं, जो भी करंट के डेवलपमेंट्स हैं, उन सब पर रहने वाला है। और इस सीरीज़ में CAA जो हमारी सीरीज़ है उसमें हम डिस्कस करने वाले हैं किसी भी कोई भी जो टॉपिक जो रिसेंट trending में है उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, उसके वेरियस सोशल लीगल एस्पेक्ट्स कि समाज किसी भी मुद्दे को, किसी भी चीज़ को किस नज़रिए से देखता है और हमारा कानून या हमारा संविधान उसको किस नज़रिए से देखता है, वो सारे के सारे एस्पेक्ट्स हम इसमें कवर करेंगे। और जो इसका करंट स्टेटस क्या है, क्या क्या अब उसमें चल रहा है, उसके अलावा भविष्य में उसमें क्या क्या पॉसिबल डेवलपमेंट्स हैं, वो सारा का सारा हम इसमें कवर करने वाले हैं। और अगर मैं बात करूं इस सीरीज़ की रेलेवेंस की, तो सबसे पहली बात, ये कोई भी टॉपिक है क्योंकि हम डिटेल्ड एनालिसिस उसका करने वाले हैं, तो उसके वो चीज़ आपको हेल्प करेगी उस पर्टिकुलर चीज़ को लेकर कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए। जब हम उसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, करंट में उसका रेलेवेंस क्या, वो सारी सारी चीज़ें पढ़ेंगे तो हमारी जो कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग है वो उससे डेवलप हो गई। और अगर मैं बात करता हूँ एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, सो जो भी वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन हैं, सब्जेक्टिव हों या ऑब्जेक्टिव हों, तो उनमें ये सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। अब देखिए, हालांकि देखो जो इसका मेन रेलेवेंस रहेगा वो UPSC, statepcs इनमें रहने वाला है, और जो भी अदर एग्जाम्स हैं और स्टेट्स के जो नॉर्मल एग्जाम्स हैं, स्टेट एग्जाम्स हैं, उसमें डायरेक्टली क्वेश्चन जैसे हम डिस्कस करेंगे कि लीगल एस्पेक्ट क्या है, संविधान के कौन-कौन से आर्टिकल उस चीज़ पर इंप्लीमेंट हो रहे हैं, तो वो चीज़ें आ सकती हैं वेरियस स्टेट एग्जाम्स में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हमारे पहले टॉपिक से। आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम डिस्कस करेंगे socio legal debate on scheduled caste status to Dalit Muslims and Dalit Christians. अब देखिए, जो हाल ही में, क्योंकि देखिए बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जो साल में कई बार, यानी कि ये ऐसे मुद्दे हैं जो काफ़ी लंबे समय से चर्चा में हैं और साल में कई बार ये बार बार चर्चा में वापस आते हैं। अब देखिए, इनमें से एक मुद्दा है SC status to Dalit Muslim और दलित Christians को। ये हाल ही में डिबेट में था, ये चर्चा में है और इस पर अभी एक कमीशन भी बनाया गया है जो पूरा पूरा जो भी इसमें डेवलपमेंट्स हैं, जो भी इसमें पॉसिबिलिटीज़ हैं, उन पर एनालिसिस करने वाला है। अब अगर मैं बात करता हूं तो सबसे पहली बात यह है कि जो भारत में जो दलित हिंदूज हैं, दलित हिंदूज, उनको मिला है SC status, यानी कि शेड्यूल्ड कास्ट का स्टेटस, और उसकी वजह से उनको मिला है रिजर्वेशन।
लेकिन ये दलित हिंदूज को तो मिला है SC status, ये Dalit Muslims को नहीं मिला है और ना ही मिला है दलित Christians को। तो सारी की सारी डिबेट ये है कि इनको क्यों नहीं मिला है, जबकि इनकी जो आर्थिक है, सामाजिक है और शिक्षा के क्षेत्र में दोनों की कंडीशन लगभग सेम है, उसके बावजूद भी केवल इनको बेनिफिट मिल रहा है, लेकिन ना मुस्लिम को मिला है ना ही Christians को मिला है। तो डिबेट सारी ये है कि इनको क्यों नहीं मिला है। तो इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं थोड़ा सा हिस्टोरिकल एस्पेक्ट क्या है, संविधान के कौन-कौन से आर्टिकल इस विशेष टॉपिक से रिलेटेड हैं और क्या-क्या पॉसिबल डेवलपमेंट्स इसमें हुई हैं। अब देखिए यहाँ पर दलित का मतलब क्या है। दलित बेसिकली एक आइडेंटिटी है, सोशल आइडेंटिटी के लिए हमने दलित को यूज किया है। अब दलित मुस्लिम कौन है, दलित क्रिश्चियन कौन है? Dalit Muslims बेसिकली वो मुस्लिम हैं जिनके फोर फादर्स हिंदूज रहे हैं। इनके फोर फादर्स क्या रहे हैं? हिंदूज रहे हैं। वेरियस रीजन से इन्होंने कन्वर्ट कर लिया था खुद को मुस्लिम्स में और Christians में, और ये वो हिंदूज हैं जिनका सोशल और एजुकेशनल इकोनॉमिकल बैकग्राउंड बहुत कमज़ोर था, यानी कि निचले तबके के हिंदूज थे, उन्होंने कन्वर्ट कर लिया खुद को, और उन्हीं के जो संतान हैं वो ये हैं दलित मुस्लिम और दलित Christians. तो इनको SC status नहीं मिला है, हिंदूज को मिला। और हिंदूज में केवल हिंदूज नहीं, इसमें सिख्स भी इंक्लूडेड हैं और बुद्धिस्ट भी इंक्लूडेड हैं। तो ये इसका फ़ायदा उठा पा रहे हैं, लेकिन इनको फ़ायदा नहीं मिल रहा है, जबकि कंडीशन दोनों की सेम है। तो इसमें ये सारा हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर मैं बात करता हूं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की, तो सबसे पहले देखते हैं जो वर्ड शेड्यूल्ड है इसका क्या मतलब है। देखिए शेड्यूल्ड वर्ड बेसिकली ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल आइडेंटिटी है। क्या है? एक कॉन्स्टिट्यूशनल आइडेंटिटी है। जिस भी कास्ट के या जिस भी ट्राइब के साथ हमने जोड़ दिया शेड्यूल्ड, अब वो थोड़ी सी अलग है बाकी कास्ट से, उसको अलग बेनिफिट्स या मैं सिंपल कहूँ कि रिजर्वेशन का बेनिफिट उसको मिलेगा। तो शेड्यूल्ड एक कॉन्स्टिट्यूशनल आइडेंटिटी है जो स्पेशल क्लास को दी गई है। अब देखिए जो शेड्यूल्ड वर्ड है वो सबसे पहले यूज किया था या मैं कहूँ इंक्लूड किया था साइमन कमीशन के द्वारा। साइमन, और समस्या यहीं से शुरू हुई साइमन कमीशन, क्योंकि उस समय पर भारत में कॉलोनियल रूल था। अब इनको क्या लगा, जो साइमन कमीशन है, इनको लगा कि जो कास्ट सिस्टम है वो केवल हिंदूज में है, थियोलॉजी के बेस पर अभी हम अगर चेक करें तो बिल्कुल सही बात है कि कास्ट सिस्टम किस में है, सिर्फ हिंदूज में। आगे हम डिस्कस करेंगे, एक है बुक व्यू, एक है फील्ड व्यू, कि थियोलॉजी क्या कहती है और जो ग्राउंड रियलिटी है वो क्या है। तो कास्ट सिस्टम किस में है, हिंदूज में, और जो SC status है वो किस प्रकार, किसके ऊपर बेस्ड है, वो कास्ट के ऊपर बेस्ड है। तो इसके आधार पर उन्होंने शेड्यूल्ड कास्ट के अपलिफ्टमेंट के लिए क्या दिया, शेड्यूल्ड कास्ट का स्टेटस दे दिया। उसके बाद जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है 1935 का, उसमें भी जोरों शोरों से इसका प्रयोग हुआ, उसमें भी ये क्या था, इंक्लूडेड था। अब हमें पता है कि जो भारत का संविधान है उसका बहुत सारा हिस्सा कहाँ से इंपोर्ट कर रखा है, 1935 से। तो वहाँ से सारा का सारा, सारा तो नहीं, मोस्टली क्या है 1935 के एक्ट से लिया गया है। तो अब भी जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें शेड्यूल्ड कास्ट चल रहा है। अब देखिए बात करते हैं थोड़ा सा हिस्टोरिकल एस्पेक्ट क्या है। कास्ट सिस्टम का भारत में इतिहास बहुत पुराना है। अब जो पहले कास्ट सिस्टम था मनुस्मृति से पहले, स्पेसिफिकली मनुस्मृति से पहले, मनुस्मृति से पहले जो कास्ट सिस्टम था वो रिजिड नहीं था, वो क्या था, बहुत ही फ्लेक्सिबल था। इससे अगर मैं पहले की बात करूं तो कास्ट सिस्टम था बहुत ही फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबल का मतलब क्या है, काम बदलो कास्ट बदलो। जो कास्ट थी वो बेसिकली काम पर डिपेंड करती थी और इसमें फ्लेक्सिबल था। और जो कास्ट की हायरार्की है, कास्ट हायरार्की का मतलब क्या है, बनिया का बेटा बनिया, उसका बेटा बनिया एंड सो ऑन, पूरी सारी की सारी पीढ़ियां सेम कास्ट से। ब्राह्मण का बेटा ब्राह्मण, उसका बेटा ब्राह्मण, सारा का सारा सेम। मनुस्मृति से पहले ऐसा नहीं था, ब्राह्मण का बेटा बनिया हो सकता था, उसके काम के हिसाब से शूद्र हो सकता था। तो वो सारे के सारे पूरी की पूरी आज़ादी थी, फ्लेक्सिबिलिटी थी कास्ट सिस्टम में मनुस्मृति से पहले, तो फ्लेक्सिबल था। और कास्ट की जो मूवमेंट है वो अलाउड थी, कास्ट बदली जा सकती थी, कास्ट मूवमेंट अलाउड थी और कास्ट हायरार्की नहीं थी, कास्ट हायरार्की नहीं थी। लेकिन मनुस्मृति के बाद कुछ नियम कानून हुए जिसने जो कास्ट सिस्टम है उसको रिजिड कर दिया, यानी कि अब कास्ट बदलना क्या हुआ, मुश्किल। तो कास्ट सिस्टम हुआ रिजिड, कास्ट की जो मूवमेंट है वो हुई कम। अब देखिए इसके बाद क्या हुआ, एक मिनट, सो, अब देखिए कास्ट सिस्टम था, इसके बाद हुआ caste system rigid, movement allowed नहीं थी, अब फिक्स हो गया ब्राह्मण का बेटा ब्राह्मण। अब उसके बाद देखिए क्या हुआ, जो स्टार्टिंग में हमने बात करी कि जो कास्ट सिस्टम था वो काम के बेस पर डिवाइड था। अब जो काम कुछ लोग थे, अब अगर मैं इसको करंट सिनेरियो से देखूं कि अगर मान लो कि डॉक्टर का बेटा ही डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर का बेटा ही इंजीनियर बनेगा, ये क्या है, ये जो प्रोफेशन है इनको हम थोड़ा सा ऊंचा रखते हैं बाकी और प्रोफेशन से, तो इसकी वजह से क्या होगा, क्लास का डिवीजन होगा कि एक पर्टिकुलर क्लास, एक पर्टिकुलर कास्ट फिर वही उसी ऊंचे पद पर रहेगी और जो नीचे के जो काम है उसको जो कास्ट कर रही है वो नीचे तबके में रहेगी। और उसके बाद से क्या हुआ, डिवीजन हुआ, कास्ट हायरार्की आई और इसके बाद से शुरू हुआ डिवीजन, डिफरेंसेस बढ़ने स्टार्ट हो गए, जिसको मैं कहूंगा कास्ट डिस्क्वालिफिकेशन। यानी कि कुछ कास्ट को नीचा दर्जे का समझा जाने लगा और कास्ट डिस्क्वालिफिकेशन की वजह से ही सारी समस्याएं पैदा हुई। जो छोटी जो कास्ट थी, जो अधिकतर छोटे कामों में इन्वॉल्व रखती थी खुद को, उनके जो कुछ राइट्स है वो छीन लिए गए, डिस्क्रिमिनेशन हुआ, जो वो स्टेटस जिसके जिस भी दर्जे के वो हकदार थे वो दर्जा उनको नहीं मिला। तो सारा का सारा सिस्टम क्या हुआ, कास्ट डिस्क्वालिफिकेशन का। अब देखिए जिस टाइम पर कॉलोनियल रूल था तो स्थिति वही थी, बहुत लंबे समय तक वो चली। तो जो अंग्रेज हैं उन्होंने SC status इंक्लूड कर दिया। अब जो हमें पता है डॉक्टर अंबेडकर के बारे में, तो डॉक्टर अंबेडकर ने जो भी डिप्रेस्ड क्लास थी, जिनको उनके अपने अधिकारों से वंचित रखा गया था, उनके लिए उन्होंने बहुत काम किया। और डॉक्टर अंबेडकर तो इन्होंने बहुत काम किया। जो, जो भी, अब देखिए जो जात थी, जो कास्ट थी, कुछ कास्ट थी, कुछ क्या बहुत सारी थी जिनको अधिकारों से वंचित रखा गया था, लेकिन सिर्फ एक कास्ट को ही नहीं, कुछ क्लास थी। क्लास का मतलब क्या है, जैसे महिलाओं को भी उनके अधिकारों से वंचित रखा गया था, वो किसी भी कास्ट से बिलोंग करती हों, जो जिनको सवर्ण जाति कहते थे, ऊंची जाति, उनकी महिलाओं को भी सारे के सारे अधिकार नहीं मिले थे। और बहुत से ट्रांसजेंडर थे, उनको भी अधिकार नहीं मिले थे। तो डॉक्टर अंबेडकर उन सबके अधिकारों के लिए लड़े, उन अधिकारों के लिए उन्होंने काम किया, और जो भी अधिकारों से वंचित रखे गए थे उसको, उस वर्ग को उन्होंने कहा डिप्रेस्ड क्लास। ध्यान रख, अब देखिए डिप्रेस्ड कास्ट उन्होंने यूज नहीं किया, इन्होंने वर्ड यूज किया डिप्रेस्ड क्लास, क्योंकि अधिकारों से वंचित केवल कास्ट ही नहीं थी, कास्ट तो थी ही, लेकिन केवल कास्ट नहीं थी, और भी जो वर्ग थे वो भी अधिकारों से वंचित रखे गए थे। तो इन्होंने वर्ड यूज किया डिप्रेस्ड क्लास। अब रोल आता है फिर संविधान का। देखिए हमने पूना पैक्ट के बारे में सुना है। पूना पैक्ट क्या था ये? 1935 में, अ, 1932 में किस किस के बीच में हुआ? गांधी जी और अंबेडकर जी के बीच में हुआ पूना पैक्ट। क्यों? क्योंकि उस समय पर जो अंबेडकर हैं वो डिमांड कर रहे थे सेपरेट इलेक्टोरेट के लिए। किसके लिए? डिप्रेस्ड क्लास के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट। अब थोड़ा सा बात करते हैं कि सेपरेट इलेक्टोरेट क्या है। अब देखिए, स्पेलिंग हो सकता है गलत लिख दूं मैं, सेपरेट इलेक्टोरेट। अब देखिए सेपरेट इलेक्टोरेट क्या है। इसमें क्या करते हैं हम, जो भी वोटिंग पॉपुलेशन है उसको अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं। हम उसको धर्म के आधार पर कर सकते हैं, रिलीज-, अ, यानी कि रिलीजन पर, कास्ट के बेस पर, या और वेरियस फैक्टर के बेस पर हम जो वोटिंग पॉपुलेशन है उसको डिवाइड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान लो हमने रिलीजन के बेस पर डिवाइड कर दिया कि एक हिंदू है और एक क्या कर दिया, मुस्लिम कर दिया। ये मुस्लिम पॉपुलेशन है, ये हिंदू पॉपुलेशन है। अगर मैं कहूँ कि हिंदू या मुस्लिम या दोनों को सेपरेट इलेक्टोरेट मिला है, तो इसका मतलब क्या है कि जो हिंदू पॉपुलेशन है वो हिंदूज को ही वोट करेगी, मुस्लिम पॉपुलेशन इस लीडर को वोट नहीं कर सकती, और मुस्लिम केवल किसको वोट करेगी, मुस्लिम को वोट करेगी। यानी कि ये इनका ही क्या है, कैंडिडेट है। आपस में इनको हिंदू मुस्लिम को और मुस्लिम हिंदूज को वोट नहीं कर सकते। तो अंबेडकर चाहते थे कि सेपरेट इलेक्टोरेट मिले डिप्रेस्ड क्लास को, लेकिन उस समय पर गांधी जी को लगा कि देखो अब हम लड़ रहे हैं आज़ादी की लड़ाई और उसके हम बहुत करीब हैं। ये जो फॉर्मूला है, ये जो आइडिया है, ये जो डिफरेंसेस पहले ही बहुत हैं कास्ट के बीच में, इनको और गहरा कर सकते हैं, जो कि उस समय पर हमारे लिए ठीक नहीं था, ऐसा गांधी जी का मानना था। और अगर मैं थोड़ा सा इनकी आइडियोलॉजी की बात करूं गांधी और अंबेडकर की, तो यहां पर हमें थोड़ा सा समझना जरूरी है। तो ये पूना पैक्ट था 1935, गांधी और अंबेडकर के बीच में हुआ था, जिसमें जो सेपरेट इलेक्टोरेट की मांग करी थी अंबेडकर ने, और गांधी जी ने बाद में उनको कन्विंस कर लिया था। थोड़ा सा इसको देख ही लेते हैं भाई। गांधी जी ने कन्विंस कर लिया था, कन्विंस कर लिया था अंबेडकर को, और अंबेडकर जी ने ये मांग छोड़ दी थी, उन्होंने कॉम्प्रोमाइज कर लिया था अंबेडकर जी ने। ये था पूना पैक्ट। अगर मैं बात करता हूं इनकी आइडियोलॉजीज की, तो अंबेडकर जी बेसिकली चाहते थे और जानते भी थे, तो अंबेडकर ये चाहते थे कि जो भी डिप्रेस्ड क्लास है उनको ऊपर उठाने के लिए उनको लीगल सपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड किया जाए। ये चाहते थे कि उनको क्या मिले, लीगल सपोर्ट सिस्टम मिले।
क्योंकि उनको पता था कि अगर कानूनी रूप से उनको सहयोग नहीं किया गया तो जो भी अपर कास्ट है वो अपने मन से डिस्क्रिमिनेशन खत्म नहीं करेगी और जो डिप्रेस्ड क्लास है वो उनके अधिकारों से वंचित ही रहेगी, चाहे आज़ादी मिले या ना मिले। उनको ये पता था, तो वो चाहते थे कि लीगल सपोर्ट उनको मिले। गांधी जी का पक्ष इसमें दूसरा था। अब देखिए अंबेडकर ने यूज क्या किया था, वर्ड यूज किया है इन्होंने दलित, ठीक है, और गांधी जी ने यूज किया था हरिजन। तो गांधी जी चाहते थे कि जो भी अपर क्लास के लोग हैं हम उनकी मानसिकता को चेंज करें, उनको हम मन के, उनके मन को हम बदलें, उसकी वजह से हम जो डिफरेंसेस है उसको कम कर पाएंगे, ना कि लीगल सपोर्ट सिस्टम से। गांधी जी को लगता था कि जो लीगल सपोर्ट सिस्टम है उसकी वजह से शायद डिफरेंसेस बढ़ सकते हैं, और उन्होंने वर्ड यूज किया हरिजन, इसका मतलब हरि के जन, और एक स्पिरिचुअल एस्पेक्ट वो लेके आए उस डिफरेंस को कम करने के लिए, ताकि जो अपर क्लास के लोग हैं उनके मन को स्पिरिचुअलिटी का यूज करके, हरिजन, हरि का नाम का प्रयोग करके डिफरेंसेस क्या कर दें, कम कर दें। तो इनका ये था। लेकिन अंबेडकर को पता था कि चीजें नहीं बदलेंगी अगर लीगल सपोर्ट सिस्टम नहीं मिला तो। तो उन्होंने उस समय पर 1932 में तो कॉम्प्रोमाइज कर लिया, लेकिन जब वो बने ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड, ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड बने, तो उस समय उनको पावर थी कि अब कुछ न कुछ लीगल सिस्टम इनको प्रोवाइड करना पड़ेगा, और उन्होंने किया भी। ऐड क्या कर दिया जो बहुत जरूरी है, एक constitutional order, constitutional scheduled caste, ये शायद नीचे ना दिखे, थोड़ा सा इसको लिखते हैं ऊपर ही, तो यहां ये हो गया है अपना। तो उस समय पर ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड बने और उन्होंने ऐड कर दिया कॉन्स्टिट्यूशनल शेड्यूल्ड कास्ट ऑर्डर 1950। ये बहुत जरूरी है। इसमें जो लिखा है, जिन जिन को SC status दिया गया है इसमें उन्हीं को मिलेगा। अगर Dalit Muslim और दलित क्रिश्चियन को चाहिए SC status तो इसमें चेंज करना पड़ेगा। तो ये जो ऑर्डर है ये नाइनटीन फिफ्टीज में किसने ऐड करवाया? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने ऐड करवाया उनको लीगल सपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड करने के लिए। और इसमें क्या था कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर 1950 में, इसमें और एक बात और, इसमें जो कास्ट का जो पहली बार यूज अंबेडकर जी ने किया वो यहां आके किया, शेड्यूल्ड कास्ट।
बहुत स्टार्टिंग में क्या यूज किया था, डिप्रेस्ड क्लास, तो डिप्रेस्ड क्लास से उन्होंने फिर यूज कर लिया शेड्यूल्ड कास्ट। और अगर देखिए बेसिकली जो शेड्यूल्ड कास्ट हैं, अगर मैं इसको कहूँ डिप्रेस्ड क्लास, तो उसी में से कुछ कास्ट हैं जिनको शेड्यूल्ड कास्ट का दर्जा दिया गया है। डिप्रेस्ड क्लास बहुत सारी हैं, डिप्रेस्ड कास्ट बहुत सारी हैं, उनमें से शेड्यूल्ड कास्ट क्या हैं, कुछ हैं। तो इसमें उन्होंने क्या मेंशन किया, SC status दिया किस किस को, हिंदूज को, यानी कि दलित हिंदूज। कब मिला, 1949 में। सिख्स को कब मिला, नाइनटीन फिफ्टीज में। और उसके बाद कब मिला, बुद्धिस्ट को कब मिला, ये let me check it, nineteen nineties में, नाइनटीन नाइन्टीज में। तो अब देखिए सिख्स को नाइनटीन फिफ्टीज में, बुद्धिस्ट को नाइनटीन नाइन्टीज में। सबसे पहले किसको दिया, दलित हिंदूज को। चला क्यों आ रहा है, क्योंकि कॉलोनियल टाइम से चला आ रहा है और उनको लगता था कि जो कास्ट सिस्टम है वो किसमें है, हिंदूज में ज़्यादा है। सिख्स को इसलिए दिया गया क्योंकि सिख्स क्या है बेसिकली, ये हिंदू, हिंदुज्म की ही क्या है, ब्रांच है। तो इन्होंने कहा कि हमारे फोर फादर्स हिंदू थे, उनमें से कुछ ऐसे थे जो सिखिज्म में इंटरेस्टेड हुए, तो उन्होंने चेंज कर लिया, है तो क्या हिंदू ही, तो उन्होंने नाइनटीन फिफ्टी में ऐड कर दिया सिख्स को। बुद्धिस्ट भी क्या है, सेम केस है कि कुछ हिंदूज ही क्या हुए, कन्वर्ट हो गए बुद्धिज्म में, तो वो भी हैं तो हिंदूज ही, वो डिस्क्रिमिनेशन उन्होंने फेस किया है सारा का सारा, तो उनको भी इंक्लूड कर लिया गया। तो ये बेसिकली थोड़ा सा इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है कि क्या क्या हुआ, चीज़ें कहाँ से स्टार्ट हुई। और अब क्योंकि बात चल रही किसकी है, SC status की, तो जाहिर है कुछ उसके फ़ायदे होंगे। तो हम डिस्कस करेंगे कि SC status के फ़ायदे क्या क्या हैं, उसके बाद फिर हम आगे प्रोसीजर क्या है और दलित मुस्लिम और दलित क्रिश्चियन का जो ये पूरा का पूरा सीन क्या है, उनकी समस्या क्या है वास्तव में, वो सारा का सारा हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे। सो, तो यहाँ तक हमने इसका बेसिक जान लिया है। अभी हम पढ़ते हैं कि SC status मिलने के फ़ायदे क्या क्या हैं। So now let's discuss benefit of being in scheduled caste. Scheduled caste की मांग उठ रही है तो जाहिर है कुछ फ़ायदे होंगे उसके। तो फ़ायदा क्या है? फ़ायदा है रिजर्वेशन। जो भी शेड्यूल्ड कास्ट में या शेड्यूल्ड ट्राइब में लिस्टेड है उनको मिलता है रिजर्वेशन का बेनिफिट। रिजर्वेशन कहाँ कहाँ? आर्टिकल 15(4 रिजर्वेशन इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, यहाँ रिजर्वेशन है, अपॉइंटमेंट्स में रिजर्वेशन मिलता है, प्रमोशन में रिजर्वेशन मिलता है, और कट ऑफ को भी एस सी एस टी के लिए कम किया जा सकता है। हमें पता है कि जितने भी वेरियस एग्जाम्स हैं उनकी एस सी और एस टी कट ऑफ क्या है, बहुत कम रहती है। कहाँ लिखा है कम रहती है? यहाँ लिखा है कम रहती है, कम रह सकती है। Cut off can be lowered for S C and S T, article 335। उसके बाद आर्टिकल 330 लोकसभा में क्या है, रिजर्वेशन है। 332 लेजिस्लेटिव असेंबली में रिजर्वेशन है। 243 डी पंचायत में रिजर्वेशन है। 243 टी म्यूनिसिपैलिटीज में रिजर्वेशन है। तो ये सारे के सारे रिजर्वेशन के बेनिफिट अवेल करने के लिए लिस्ट होना जरूरी है शेड्यूल्ड कास्ट में, यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर है शेड्यूल्ड कास्ट के लिए नाइनटीन फिफ्टी, 1950 का, वहां पर इंक्लूड होना उस लिस्ट में जरूरी है। और डिमांड वही उठ रही है कि Dalit Muslim और दलित क्रिश्चियन को भी उसमें ऐड किया जाए ताकि ये सारे के सारे बेनिफिट वो अवेल कर सकें। और प्रमोशन ये अमेंडमेंट यानी कि सेवेंटी सेवेंथ अमेंडमेंट से ऐड किया गया था। और जो कट ऑफ है यानी कि आर्टिकल थ्री थर्टी फाइव, ये अमेंडमेंट कौन सा, एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट से ऐड किए गए थे। तो ये सारे के सारे बेनिफिट हैं शेड्यूल्ड कास्ट में होने के, और ज़रूरी है ताकि जो भी डिप्रेस्ड क्लास हैं, डिप्रेस्ड कास्ट हैं, उनका अपलिफ्टमेंट हो सके और जिस भी दर्जे के वो हकदार हैं वो उनको मिल सके। क्योंकि देखिए गरीबी ही एक जात है, आप किसी भी जात से हों, अगर आप गरीब हैं तो कहीं ना कहीं आपको डिस्क्रिमिनेशन फेस करना ही पड़ेगा, और कहीं ना कहीं जो अमीर हैं उनको प्रिविलेज मिलेगा आपसे ज़्यादा, अगर आप भी उसी कास्ट के हैं तो। तो गरीबी को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है इस डिफरेंस को कम करने के लिए, और उसको यानी कि सोशल और इकोनॉमिक स्टेटस को हमें इंप्रूव करना है। इकोनॉमिक स्टेटस इंप्रूव होगा तो सोशल स्टेटस इंप्रूव होगा। तो ये सारे के सारे बेनिफिट हैं जिसकी वजह से जो शेड्यूल कास्ट के हैं या शेड्यूल ट्राइब के हैं उनका जो रिप्रेजेंटेशन है हर क्षेत्र में, राजनीति में हो या और भी जो सारे क्षेत्र हैं पॉसिबल क्षेत्र, उनमें उनका इन्वॉल्वमेंट, उनका रिप्रेजेंटेशन बढ़ा है। अगर उनका इकोनॉमिक स्टेटस अच्छा होगा तो जाहिर है कि उनका सोशल स्टेटस भी क्या होगा, अच्छा। क्योंकि स्टार्ट तो वहीं से हुई है कि जो कुछ कास्ट थी वो इन्वॉल्व हो गई बड़े कामों में जिनको ऊंचा माना जाता था, कुछ इन्वॉल्व हो गई जिनको छोटा माना जाता था, उसी की वजह से क्या हुआ है, डिवीजन। तो अगर हम उसको, ये जो इकोनॉमिक जो गैप है इसको हम कवर कर लें तो कहीं ना कहीं हम सफल हो पाएंगे ये जो अंतर है, जो भेदभाव है, उसको ख़त्म करने के लिए। तो अभी डिस्कस करते हैं कि दलित क्रिश्चियन और Dalit Muslim क्या है, उनका एक्चुअल में स्टेटस क्या है। सो, तो अभी बात करते हैं Dalit Muslim. अब देखिए अब जो दलित मुस्लिम हैं वो पता है हिंदूज थे, कन्वर्ट हो गए, क्या हुए हैं, मुस्लिम बने हैं, बहुत बैकवर्ड क्लास है, बहुत डिस्क्रिमिनेशन है, वो सारा का सारा। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसीड करने से पहले दो पॉइंट, एक होता है बुक व्यू, एक होता है बुक व्यू और एक होता है फील्ड व्यू। इनको थोड़ा सा समझते हैं। बुक व्यू का मतलब क्या है? जो भी रिलीजन है उनकी मान्यताएं क्या हैं, उनकी बुक्स क्या कहती हैं, धारणा क्या है उनकी, उसको हम कहते हैं बुक व्यू, यानी कि थियोलॉजी क्या है उनकी, उसको हम कहेंगे बुक व्यू। फील्ड व्यू का मतलब क्या है? ग्राउंड रियलिटी क्या है। लिखा तो बहुत कुछ है लेकिन ग्राउंड रियलिटी क्या है उसको हम कहेंगे फील्ड व्यू, यानी कि ग्राउंड रियलिटी। अब देखिए यहां पर बुक व्यू और फील्ड व्यू में बहुत ज्यादा डिफरेंस है। कैसे? बुक व्यू जो अब्राहिमिक रिलीजन है, अब्राहिमिक जो रिलीजन है, मुस्लिम क्रिश्चियन, ये मानते क्या हैं कि इनमें कास्ट सिस्टम नहीं होता, एग्जिस्ट ही नहीं करता। ये मानते हैं कि ऐसा कोई डिवीजन नहीं है, सारे के सारे समान हैं, सबका स्टेटस इक्वल है, किसी के साथ भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, ऐसा ये मानते हैं कि कास्ट सिस्टम एग्जिस्ट नहीं करता, ना एग्जिस्ट करता है डिस्क्रिमिनेशन किसी भी प्रकार का, ये ऐसा मानते हैं। रियलिटी क्या है कि कास्ट सिस्टम भी एग्जिस्ट करता है, सीधा कास्ट ना कहें लेकिन उस टाइप का डिवीजन है, कास्ट सिस्टम एग्जिस्ट करता है, डिस्क्रिमिनेशन भी है। अब दिक्कत यहाँ है, जो गवर्नमेंट है उसका स्टांस ये है कि बुक व्यू को हम कंसिडर करेंगे। जब ये मानते ही नहीं कास्ट एग्जिस्ट करती है तो एससी का मतलब क्या है, शेड्यूल कास्ट, तो उनमें ऐड क्यों करें? कास्ट एग्जिस्ट नहीं करती, इक्वल स्टेटस मानते हैं, तो दिक्कत क्या है? डिस्क्रिमिनेशन बोलते हैं है नहीं, तो ज़रूरत क्या है ऐड करने की? लेकिन रियलिटी क्या है कि डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, उनके अधिकारों से वंचित रखा जा रहा है और वो बैकवर्ड क्लास से हैं, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन बहुत ख़राब है। तो सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि आप रियलिटी देखिए, उनके आप हालात देखिए, उनके हालात देखकर आप इनको ऐड कीजिए स्टेटस में, क्योंकि उनको ज़रूरत है, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा बहुत ज़्यादा। तो अब अगर मैं बात करता हूँ दलित मुस्लिम की, तो भारत का जो कॉन्टिनेंट का मुस्लिम, सब कॉन्टिनेंट का जो मुसलमान है वो तीन कम्युनिटीज में डिवाइडेड है। एक मिनट, तो भारत का जो इंडियन जो मुस्लिम है वो तीन कम्युनिटीज में डिवाइडेड है। हम्म, अशरफ, अजलफ और अर्जल, तीन कम्युनिटीज में डिवाइडेड है। अशरफ खुद को मानते हैं सबसे ऊपर के दर्जे का, सैयद शेख पठान, सैयद शेख पठान ये हैं अशरफ, और ये खुद को कंसीडर करते हैं ओरिजिनल मुसलमान। भारत की बात है, भारत में ये डिवीजन है। ये मानते हैं कि ये उनकी संतान हैं जो ओरिजिनल थे, जो अरब देशों से भारत में जो आए थे, ये उनकी संतान है। दूसरे दर्जे के हैं अजलफ, जो अर्जल हैं वो हैं Dalit Muslims. ये डिमांड कर रहे हैं किसकी, SC status के। ये हैं कन्वर्टेड और ये हैं डिप्रेस्ड क्लास, जैसे कुरैशी है, इसमें कौन है, कुरैशी है। डिमांड क्या कर रहे हैं, SC status की डिमांड कर रहे हैं, ये डिमांड कर रहे हैं। अब देखिए डिमांड क्यों कर रहे हैं, क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन है, हालात बहुत ख़राब हैं, और ये करते हैं इनके साथ डिस्क्रिमिनेट अशरफ, क्योंकि कन्वर्टेड है, ये इनको ओरिजिनल मानते ही नहीं। अब डिस्क्रिमिनेशन देखिए किस टाइप का है कि जो भी बरियल ग्राउंड है, जो कब्रिस्तान है एलिट क्लास का, वहाँ पर जो अर्जल मुस्लिम हैं ये इनके डेड को वहाँ पर नहीं बरी कर सकते, वहाँ पर उनको नहीं दफना सकते। आपस में शादियाँ नहीं होते, इनमें और इनमें आपस में शादियाँ नहीं होते, इनवाइट भी नहीं करते शादियों में। और तो और जो बच्चे हैं इनके और इनके क्लासेस में अलग-अलग बैठते हैं, तो इनके साथ इस प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन है। इसलिए डिमांड कर रहे हैं कि हमें ऐसी स्टेटस मिले, थोड़ी सी राहत हमें मिले। ये इंडियन मुस्लिम का है। अगर हम बात करते हैं क्रिश्चियन के, दलित क्रिश्चियंस की, तो अगर हम बात करते हैं दलित, तो उनका भी बुक व्यू अलग है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी क्या है, अलग है। ग्राउंड रियलिटी अलग है। अब देखिए, एक तो हैं सीरियन कहिए, साइरियन कहिए क्रिश्चियंस, एक हैं हरिजन क्रिश्चियन जो दलित क्रिश्चियंस हैं, और एक है पुलाया क्रिश्चियन। अब इनमें डिस्क्रिमिनेशन देखिए किस टाइप का है। कंडीशन तो सेम है, बहुत बैकवर्ड क्लास है, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन बहुत ख़राब है। जो सीरियन क्रिश्चियन हैं, हरिजन क्रिश्चियन हैं, जब ये होंगे आमने सामने तो इनको अपना जो हेड ड्रेस है ये रिमूव करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी? रिमूव करनी पड़ेगी। और जब ये बोलेंगे, बात करेंगे इनसे, तो इनको मुंह पर हाथ रखना पड़ेगा। माउथ क्या होगा इनका? क्लोज्ड होगा विद हैंड, इस प्रकार से। पुलाया क्रिश्चियन, ये क्रिश्चियन खुद को कंसीडर करते हैं अपर क्लास का, इनके साथ खाना नहीं खाते, इनके साथ ये खाना नहीं खाते और इनको खाना दिया जाएगा टूटे बर्तनों में। खाना खाकर बर्तनों को साफ कौन करेगा? ये एंट्री नहीं है अंदर, इनके घरों में इनकी एंट्री नहीं है, बाहर रहेंगे, बाहर ही खाना खाएंगे, वहीं अपने बर्तन धोकर। इस प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन है। और ये क्या है बहुत, और ऐसे ही है पसमंदा, एक जो मुस्लिम है, तो पसमंदा मुस्लिम जो बहुत चर्चा में है, उनका बहुत खस्ता हालत है, हालत है। तो इस प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन है। लेकिन दिक्कत वही, बुक व्यू अलग है, फील्ड व्यू अलग है। गवर्नमेंट अड़ी है बुक व्यू पर, सुप्रीम कोर्ट कहते हैं कि फील्ड व्यू चेक करो, जो कि सही भी है। तो अब देखिए, हमने बेसिक देख लिया कि इनका अलग अलग है, रियलिटी कुछ और है, हम कंसीडर किसी और पॉइंट को कर रहे हैं। तो डिमांड इसलिए उठ रही है कि इनको स्टेटस दिया जाए ताकि इंप्रूवमेंट हो, चीज़ें बदले, इनकी भी ज़िंदगी बदले। अब देखिए, अब हम बात करते हैं कि अगर इनको SC status दिया जाए तो उसमें बाधा क्या है, किस वजह से अब तक इनको स्टेटस नहीं दिया गया है। तो पहली बात तो ये है कि ऐसा कंसीडर किया जाता है कि जो कास्ट सिस्टम है वो केवल हिंदुज्म में है, इनमें कास्ट सिस्टम एग्जिस्ट नहीं करता, और ये एससी का मतलब शेड्यूल कास्ट, तो कास्ट का डिवीजन होगा वहाँ पर जो कि इनमें एग्जिस्ट नहीं करता। और जो जब वो कन्वर्ट होते हैं तो हिंदू में हैं तो डिवीजन है कास्ट का, वहाँ गए तो वो जो डिवीजन है वो डिस्क्रिमिनेशन है, वहाँ पर ऐसा माना जाता है कि वो ख़त्म हो जाता है। दूसरा पॉइंट है, यानी कि पहला पॉइंट क्या है इसमें कि जो कास्ट सिस्टम है वो केवल हिंदुइज्म में ही है, ऐसा माना जाता है, तो उनको क्यों कंसिडर करें। दूसरा ये है कि डिस्क्रिमिनेशन भी हिंदू हैं तब तक डिस्क्रिमिनेशन है, अगर बदल लिया तो वहाँ उनकी बुक व्यू कहता है कि डिवीजन नहीं है, तो वहाँ पर भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता होगा, ऐसा माना जाता है। तीसरा क्या है देखिए, जो इंपॉर्टेंट भी है कि अगर मान लो इनको SC status दे दिया गया, अब SC status देने का मतलब क्या है, उनकी एक कास्ट को रिकॉग्नाइज करना, शेड्यूल कास्ट, यानी कि हम मुस्लिम में और हिंदूज में और क्रिश्चियन में कास्ट को रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, तो इंटरनेशनली हो सकता है इसका गलत मैसेज आए कि हिंदुइज्म में तो था ही था कास्ट सिस्टम, उसको अब हम थोप रहे हैं क्रिश्चियनिटी और मुस्लिमों पर। इसका गलत मैसेज जा सकता है, यानी कि जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है वो मिसअंडरस्टूड कर सकती है गवर्नमेंट के इस स्टेप को कि हम डिवीजन को और बढ़ाना चाहते हैं, हम दूसरे रिलीजन पर भी कास्ट सिस्टम थोपना चाहते हैं। तो ये हो सकता है। यानी कि तीसरा क्या है कि जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है, इंटरनेशनल कम्युनिटी वो भारत के इस स्टेप को मिसअंडरस्टूड कर सकती है। किसको? कि भारत बढ़ा रहा है कास्ट सिस्टम को, मुस्लिम और क्रिश्चियन पर हम कास्ट सिस्टम थोप रहे हैं, इस प्रकार से एससी में उनको लिस्ट करके। तो ये भी समस्या है जिसकी वजह से भारत को इंटरनेशनल प्रेशर फेस करना पड़ सकता है। इसके अलावा चौथा पॉइंट, अगर SC status दे दिया गया, यानी कि हम उनकी पहचान पर थप्पा लगा रहे हैं कि वो ओरिजिनल मुस्लिम और ओरिजिनल क्रिश्चियन नहीं है, क्या है वो दलित हैं और कन्वर्टेड हैं। क्योंकि SC status का मतलब क्या है, जो प्रोविजन है संविधान में वो उनका संबंध किससे हो, हिंदुओं से हो, सिख्स का किससे था, हिंदुओं से था, बुद्धिस्ट का किससे था। तो अगर हमने SC status दे दिया तो इसका मतलब होगा कि हम उन पर ठप्पा लगा रहे हैं कि वो कन्वर्टेड हैं, जिसकी वजह से अगर वो बाहर कहीं भी काम करने जाएंगे मुस्लिम कंट्रीज में या क्रिश्चियन कंट्री में, तो उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है। क्या हो सकता है, उनको अलग प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ सकता है मुस्लिम कंट्रीज और क्रिश्चियन कंट्रीज में, जो इंडियन मुस्लिम्स हैं उनको। ये भी तर्क है। अब देखिए, और एक बड़ी समस्या ये है, अभी जो रिसेंट डेवलप डेवलपमेंट्स हैं वो बहुत तेज़ी से नहीं हो पा रही। कारण ये है, अब इनके लिए SC status देने के लिए हमें चाहिए पूरा डेटा, और हमारी जो सारी की सारी योजनाएं हैं वो चल रही हैं 2011 के सेंसस के बेस पर। तो ज़रूरत ये है कि जो 2021 का जो सेंसस होना चाहिए था वो जल्दी से जल्दी हो, ताकि नया डेटा मिले। गवर्नमेंट के पास नया डेटा ही नहीं है, तो गवर्नमेंट बोल रही है कि डेटा ही नहीं है तो कैसे रिकॉग्नाइज कर लें। ये भी जायज़ समस्या है। लेकिन ज़रूरत क्या है कि जल्दी से जल्दी सेंसस कंडक्ट करवाया जाए, उनकी वास्तविक स्थिति को जाना जाए और उनकी जो स्थिति है उसमें परिवर्तन करने की कोशिश की जाए। तो ये बेसिक पॉइंट है। रिवाइज करवा रहा हूँ दोबारा से। पहला तो कास्ट सिस्टम केवल हिंदुज़्म में माना जाता है, ऐसा डिस्क्रिमिनेशन भी हिंदुइज्म में है ऐसा माना जाता है। अगर वो बदल गए हैं तो उन्होंने इस इन सब चीज़ों से निजात पा ली ऐसा माना जाता है। इंटरनेशनल कम्युनिटी हो सकता है इस कदम को मिसअंडरस्टूड कर ले, उनको लगे कि कास्ट सिस्टम को उन पर भी थोपा जा रहा है, और मुस्लिम कम्युनिटी और क्रिश्चियन कम्युनिटी डिस्क्रिमिनेशन डिस्क्रिमिनेट करना स्टार्ट कर सकती है इंडियन मुस्लिम के साथ, अगर उनको टैग दे दिया शेड्यूल कास्ट का या Dalit Muslim का।
तो ये भी संभावनाएं हैं। मेन बात क्या है कि सेंसस कंडक्ट नहीं हुआ है, जो डेटा चाहिए वो अभी तक नहीं मिला है। अब देखिए, अब हम बात करते हैं कुछ कमीशन की जिनका संबंध है हमारे इस टॉपिक से और उनकी रिकमेंडेशन क्या क्या है। तो अब देखिए, K G Balakrishnan, various commission related to this matter, कौन कौन से कमीशन है जिनका इस मुद्दे से संबंध है। के जी बालाकृष्णन, ये के जी बालाकृष्णन कमीशन है, ये हाल ही में बनाया गया है, जो क्या करेगा, which will look into the possibility of including Dalit, Muslim and Christians into schedule caste. So जो क्या करेगा, अब देखिए ये अभी बना है तो ये क्या करेगा, पॉसिबिलिटी देखेगा कि क्या इनको इंक्लूड करना चाहिए, वास्तव में इनका सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस क्या है, उसके बेस पर ये रिकमेंड करेगा और उसके बेस पर फिर गवर्नमेंट रिएक्ट करेगी। रंगनाथ मिश्रा कमीशन, इन्होंने 2007 में अपनी रिपोर्ट सबमिट करी थी। 2007 में क्या करी थी, रिपोर्ट सबमिट करी थी, और रिपोर्ट में इन्होंने रिकमेंड किया कि दलित, मुस्लिम और क्रिश्चियन इनको SC status मिलना चाहिए। तो SC status क्या किया इन्होंने, रिकमेंड किया। और इन्होंने क्या किया था, सोशियो इकोनॉमिक जो कंडीशन है, सोशियो इकोनॉमिक जो स्टेटस है दलित मुस्लिम का, उसको इन्होंने स्टडी किया था। अब देखिए, सच्चर कमीशन संबंध किससे है इसका, मुस्लिम से संबंधित है, जिसने जो अर्जल मुस्लिम है उसको रिकॉग्नाइज किया था कि ऐसी भी कम्युनिटी है, बैकवर्ड क्लास है मुस्लिम है। तो ये वेरियस कमीशन है जो थोड़ा सा ध्यान रखना जरूरी है। किससे संबंधित है, मुस्लिम से। ये पॉसिबिलिटी, पॉसिबिलिटी चेक करेंगे, अभी बने हाल ही में 2007 में रिपोर्ट प्रस्तुत करके रिकमेंड किया था कि इनको स्टेटस मिलना चाहिए। सच्चर कमीशन मुस्लिम से संबंधित है, अर्जल मुस्लिम को क्या किया था, रिकॉग्नाइज किया था। अब देखते हैं कि अगर SC status इनको देना है तो प्रोसेस क्या होगा, पूरा पूरा प्रोसीजर क्या फॉलो करना पड़ेगा। तो अब देखते हैं इसका प्रोसीजर क्या है सारा का सारा। अब देखिए, किसी भी कास्ट को SC status प्रोवाइड करने के लिए आर्टिकल 341(2 इसके तहत पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि वो किसी भी कास्ट को, किसी भी कास्ट को शेड्यूल्ड कास्ट का दर्जा दे सकती है। पावर किसके पास है, पार्लियामेंट के पास है। अब देखिए प्रोसेस क्या है, कंडीशन क्या है इसकी।
पहली बात तो एथनिक डिमांड हो उस कास्ट की तरफ से कि हमें स्टेटस दे दो। पहली बात क्या है? एथनिक डिमांड हो। अगर किसी ज्योग्राफिकल एरिया में वो डिमांड उठ रही है तो वहां का जो गवर्नर है जिसके अंडर वो एरिया है, वो गवर्नर उस डिमांड को क्या करेगा? परस्यू करेगा। गवर्नर क्या करेगा? Pursued by governor. उसके बाद फिर ये बात जाएगी एनसीएससी के पास। एनसीएससी क्या है? National commission for scheduled caste. National commission for scheduled caste, तो एनसीएससी के पास जाएगी। अब जो एनसीएससी है वो इंपेरिकल डेटा को एनालाइज करेगा, यानी कि वो डेटा चेक करेगा कि उनके रिकॉर्ड के हिसाब से क्या इनको स्टेटस देना चाहिए, यानी कि उनका सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस है क्या वास्तव में, क्या SC status देने लायक है, वो उनको ज़रूरत है या नहीं ज़रूरत है। एनसीएससी के बाद ये जाएगा आरजीआई के पास, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया। अब इसका इसमें क्रिटिकल रोल है आरजीआई का। आरजीआई यानी कि एनसीएससी इसको फिर रिकमेंडेशन अपनी भेज देगा। उसके बाद फिर आरजीआई डिसाइड करेगा कि इनको स्टेटस मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। अगर आरजीआई ने हाँ कर दे तो स्टेटस मिलेगा, गवर्नमेंट को स्टेटस देना पड़ेगा। अगर इन्होंने ना कर दी तो उसके बाद फिर स्टेटस नहीं मिलेगा। अब आरजीआई के बाद, आरजीआई के बाद ये जाएगा, प्रस्ताव जाएगा मोसी जी के पास। कहाँ? मोसी। मोसी का मतलब है मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस। फिर उसके बाद ये एनालाइज करेंगे, उसके बाद पेश होगा पार्लियामेंट में बिल, बिल बनेगा एक्ट, और फिर आएगा प्रेसिडेंशियल ऑर्डर और SC status दे दिया जाएगा। तो ये सारा का सारा इसका प्रोसेस है। दोबारा देखते हैं, आर्टिकल 341(2 में किसी भी कास्ट को एससी का स्टेटस दिया जा सकता है। कौन देगा? पार्लियामेंट देगा। पूरा पूरा प्रोसेस क्या है? एथनिक डिमांड हो, गवर्नर उसको परस्यू करेगा, उसके बाद जाएगी कहाँ? National commission for scheduled caste में, तो एनसीएससी में जाएगी। उसके बाद जाएगी कहाँ? आरजीआई के पास, रजिस्टर। और जो एनसीएससी है वो इंपेरिकल डेटा, ये चेक करना है ई या आई, इंपेरिकल डेटा कलेक्ट करेगा, उसको एनालाइज करेगा, फिर देखा कि इनको जरूरत है या नहीं है। कहाँ जाएगा डेटा फिर उसके बाद आरजीआई के पास। आरजीआई फिर हाँ या ना कहेगा, अगर हाँ कर दिया तो उसके बाद क्या होगा? मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस के पास जाएगा। फिर बिल पेश होगा, फिर वो एक्ट बनेगा, उसके बाद प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के रूप में वो स्वीकार कर लिया जाएगा और SC status दे दिया जाएगा। तो यहाँ तक हमने सारा सारा पढ़ लिया कि बैकग्राउंड क्या था, चल क्या रहा है, कारण क्या है कि क्यों नहीं दिया गया है, अगर दिया जाना हो तो पूरा का पूरा प्रोसेस क्या रहेगा। I hope चीज़ें क्लियर रही होंगी, क्लियर हुई होंगी आपके माइंड में। स्पेलिंग मिस्टेक्स शायद हुई हों कहीं, सो वो इग्नोर कर सकते हैं। So this was what we have to do for today. हमारा पूरा पूरा टॉपिक कवर कर लिया, जो बेसिक इसके एस्पेक्ट से जितने पॉसिबल थे वो हमने सारा का सारा कवर कर लिया है। So thank you and happy.